नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एजुकेशन ग्यानेटरीव चैनल के अंदर मैं सुरभ एक बार फिर आपके साथ दोस्तों आज जो है हम पढ़ने वाले हैं हिंदी ए बी ए सेकिंड और ठरीयर की चैप्टर नमबर फॉर बाकी चैप्टर हमने क्लियर कर लिये हैं और प्रागय का चैप्टर आपको आई बटन में मिल जायेगा आपको बाकी वीडियो में चैप्टर का नाम है पढ़िये हॉत्जा क्या है carry a very clear होता है च्प्र रहे हम कि यतने भी मंच पर लोग कलाकार होते हैं मंच की कि दुनिया है उन की अलग ही इस चेप्टर इंदर दरशाया क्या है ठीक है और जब मंच पर हम कुछ करते हैं जैसे भी अ कि कोई नियाद मतलब जैसे हम आपने देखा हो एक वकल दिया हो बड़ी बड़ी फिल्में भी बनाई जाती कि छोटी च्छोटी वीडियो बना जा सकती है तो उन च्छोटी वीडियो को भी हम एक आंकी किया सकते हैं वैसे यह ष्छोटा रूप तीक है तो चलिए सुरू करते हैं इसे का इसको ही पड़ेंगे हैं क्यूंकि यहीं ज्यादे हैं इसके इनदर पर्दा उठा परदा गिराओ ये जो है यह महाह क्या परदे के पाहिदा की जा रही है परदा उठाओ परदा गिराओ एक हास्यं 60 फाइई है ठीक है ईक कर दोंके चोटा होता है अनुक्न चीज़े सनवात मतलब अबात करने के तरीके से होती है इसमें जू है इंपर्च इंप से सहल देन आद या कि इसमें पातर ड्रॉबक स्यंड यह ओलहारें उन्हें है पात्र कहते है हिंधी में ठीक है तो उनके नाम कुछ जगा यह है इसमें तो सबसे पहले याद करना है कि कलब के अमालिक का नाम है भगवंत ठीक है ये सबसे पहले चीज़ा ज्याद करने लाइक इनके भगवंत के चिछड़े सन्वात से इसकी सुरुवात होती है जो एकांखी के परदर्सन के लिए मुफ्त के पास बाटने के सक्त खिलाफ है इनका जो सो है ये सीज में मुफ्त के नहीं बाढ़ते चाहिए वो कोई भी हो ठीक है पर कुछ लोग है कि मुफ्त के पास बाढ़ देते हैं उसी वज़ए से भगवंत जो है काफी चिछड़े वेवाद के रहते हैं काफी घुस्ता करते हैं इसी बात को लेकर इसी करांट जो है कुछ अभीनेता उनसे नराज भ भी रहते हैं बलवीर नाम का एक करेक्टर है इसमें जो की सबसे पहले सबसे पहले अभीनेता जो है परदसन के समय बिमार पड़ गया है जिससे पूरी एकांकी की बनावाट पर असर पढ़ता है क्यूंकि बलवीर का रोल है जो वह अपकोन निभाएगा इस वज़े से ठी द्याराम जो जिगे है वो किसकी है कलब का मालिक भगवंत है बलवीर पिले करने वाला था वह रोल मिल जाता है हरी को क्योंकि बलवीर नहीं आपाता बिमार होने की वज़े से वह रोल जो हरी को दे दिया जाता है के अब हरी की भुमिका महा भात में पात्र भीम कि थी यायनि हरी यो रोल कर दा के हरी वह करदा था भीम की अ तो इसलिए हरी का जो रोल था वो खाली हो गया चुन्नि लाल को टेल जाता है कि भीम का लोल मिली है ठीक एक साथ ही इतना सारे को बतलेया तो एक साथ ही इतना सारे क्यरेक्टर के रोल इसमें चेंज हो जाते हैं इसी वजह से यहां पर थोड़ी सी गरबड उत्पन होती है जब परदसन का समय आता है तब जो है सब पात्र बहुत गवराई हुए होते हैं पात्र मतलब यही जो रोल कर रहे हैं जैसे चुन्निलाल हो हो गया ठीक है यह सब लोग काफी घवराई भी होते हैं क्योंकि इन सब के रोल आपस में चेंज हो गए होते हैं थेटर में दल्सक बार-बार सीटी बजाकर परदा उठाने के लिए सोर करते हैं किसी तरह एकांखी का परदसन सुरू होता है भीम की भूमी का करने वाला मरे तिक है अब यह ृती हो थी हरी का रोल चुनिललाल को दिया गयाता चुनिलाल को किसी तरह जवजस्तिे मंज धाकर दिया जाता है कि रहने पर ऑप tells us को दो डर्सको उसे हूट करते हैं यह अफश्य करना लगता है मतलब चुछदे वैबहार से हों लगा दर्सकों बीच में गुष्टा सा उत्पन होने लग जाता है घबराकर निदेशक दयाराम परदा गिराने को कहता है परदा गिराओ परदा गिराओ तब भी कहता हूँ अचानक ही वह दर्सकों के बिगड़े हुए मोड को समाहने के लिए अफिम्चियों को बलाया जाता है और दूसरे नाम की एक एकांकी तयार कर ले जाती है जिसका नाम होता है राज पोतानी ठीक है वह मंच पर खड़ा होकर दर्सकों से माफी मैंगता है कौन डिरेक्टर जो है और उन्हें सांथ रहने के लिए अनुरुवत करता है कि सांथ हो जाइए हम दूसर एकांकी तयार की हैं दूसरे कांकी आपको दिखाते हैं और दूसरे नाटक की घुस्टन कर देता है इसके बाद फिर परदा उठाया जाता है इस नाटक में एक महारानी है जो कि क्रोच से अग बबूला होकर अपनी दासी को फटकास दी है यानि कि डाट मारती है एक महारानी अपने अब यहां पर देखे थोड़ी सी कंफ्यूजन है वैसे बागे कुछ नहीं है एक बार में ही समझ माह जाएगा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है वैसे और दूसर करके कुछ कुछ सनवाद बोलना लगता है महाराज की घुसे हो जाने पर वह यह बूल जाता है कि वह तो सेवक की भूमिका कर रहा है और उल्टे महाराज को ही धंकी देना लग जाता है कि अगर मुझसे घुसा किया तो बहुत बुरा होगा मुझसे घुसा किया तो बहुत है कि वह भूमी के कर रहा है और डायक्टिव ने उनकों ही उल्टा सीज़ा कहना लग जाता है इस गरपड़ पर जो है दर्सों को में काफी हसी और सोल गुल्प और हड़कंप मर जाता है दयाराम और मालिक भगवन्त तुरंत ओडर देते हैं परदा गिराओ परदा गिराओ तो इसका आधेसों दे देते हैं यह कांग की फिर यहीं पर समाप्त हो जाती है इस परकर जो है लेखक ने इसके द्वारा कलाकार कलवों की दुनिया की असलियत को प्रस्तुत किया है इस चैप्टर में वैसे इतना ही था और चोटा सी चैप्टर बहुत ज़्यद्र बड़ कर सकते हैं या फिर ओनलाइन भी देख सकते हैं मिलते हैं चल्द ही अगली वीडियो में थैंक्यू फ्रेंड्स